हम सभी निवेश के जरीय अपना भविश्य स्तुरक्षित करने के प्लैनिंग करते हैं लेकिन कभी-कभी गलत जगा निवेश करने से दिक्कते बढ़ जाती हैं ऐसे में ये बहुत जरूरी हो जाता है कि सही जगा निवेश किया जाए जिससे हमें आगे जाकर किसी समस्या का सामना ना करना पड़े इसके लिए आज हम आपको SBI की N.U.T. स्कीम के बारे में बताएंगे जिससे एक बार पैसा लगा कर हर महिने एक फिक्स इंकम मिलने लगती है यह स्कीम देश भर में मौझूद SBI शाखाओं में उपलब्ध है आप SBI की किसी भी शाखा में जाकर इस स्कीम को शुरू कर सकते हैं SBI N.U.T. डिपोजिट में एक बार कुछ पैसा लगाने के बाद ग्रहकों को अगले महिने से एक फिक्स अमाउंट मिलना शुरू हो जाता है SBI N.U.T. डिपोजिट स्कीम में नियुंतम जमा राशी 25,000 रुपे है वहीं इसमें अधिक्तम राशी की कोई सीमा नहीं है ये स्कीम परसनल या जॉइंट अकाउंट बालिक और नबालिक कोई भी शुरू कर सकता है N.U.T. डिपोजिट स्कीम एक वन टाइम इन्वेस्टमेंट प्लैन है N.U.T. डिपोजिट स्कीम में मिलने वाली ब्याजदर S.B.I. की फिक्स्ट डिपोजिट की ब्याजदर जितनी ही होती है साट साल या उससे ज्यादा उम्र वाले वरिष्ट नागरिकों को मिलने वाली ब्याजदर 0.59 फीजदी ज्यादा होगी वहीं S.B.I. स्टाफ को ब्याजदर एक फीजदी ज्यादा मिलेगी इस स्कीम में मेचियोर्टी पीरियट 3 साल, 5 साल, 7 साल और 10 साल तक होता है N.U.T. के बैलन्स अमाउंट के 75 फीजदी तक का ओवरड्राफ्ट या लोन लेने की सुविधा भी है 15 लाख रुपे तक की जमा राशी पर समय से पहले भुक्तान की भी अनुमती है हाला की प्रीमेचियोर क्लोजर पर पैनल्टी देनी होगी बैंक के मुताबिक N.U.T. डिपोजिट स्कीम में जिस दिन अकाउंट खोला गया उसके अगले महीने की उसी तारीक से ब्याज का भुक्तान शुरू होगा इसके साथ इस स्कीम को दूसरे ब्रांच में ट्रांसफर कराने की सुविधा भी है अब हम आपको इस स्कीम से हर महीने होने वाली कमाई के बारे में बताते हैं अगर निवेशक हर महीने 10,000 रुपे की मासी काय चाहता है तो उसे स्कीम में 5,7,964 रुपे जमा खराने होंगे और उसे इस जमा राशी पर 7 फीजदी की ब्यासदर से रिटर्न मिलेगा जिससे आपको हर महीने करीबन 10,000 रुपे मिलेंगे अगर आपके पास निवेश करने के लिए 5,000,000 रुपे हैं और आप भविश्य में अपनी आयब बढ़ाना चाहते हैं तो SBI NUT deposit scheme आपके लिए एक बहतर विकल्प हो सकता है